स्वागत है दोस्तों आपकी अपनी पाठशाला में और मैं हूं आपका SDP Guruji. तो चलिए आज हम लोग देखने वाले हैं कैसे आप लोग scale क्रिएट कर सकते हो और उसकी जो वैल्यू है सिलेक्ट करने के बाद डिस्प्ले कैसे कर सकते हो। तो जल्दी से चलते हैं इंप्लीमेंटेशन पार्ट की तरफ। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम लोग कर लेते हैं लाइब्रेरी को इंपोर्ट। यहाँ पे मैंने लिख लिया फ्रॉम tkinter इंपोर्ट स्टार, जिसका मतलब ये है सारे फंक्शंस आप लोगों को यूज करने मिल जाएंगे tkinter के अंदर के। उसके बाद मैंने ले लेना रूट वेरिएबल, जहां पे आपका विंडो क्रिएट हो जाएगा। जिसके बाद हमने यूज करना है एक वेरिएबल जिसका नाम मैंने दे दिया scale, ताकि कंफ्यूजन ना हो। और यहाँ पे हम लोग यूज करेंगे scale फंक्शन और मेंशन कर देना है दोस्तों यहाँ पे रूट वेरिएबल, ताकि आपकी जो scale है वो किसके ऊपर डिस्प्ले हो जाए, tkinter के रूट वेरिएबल के थ्रू विंडो पे डिस्प्ले हो जाए। इसके बाद मैंने मेंशन कर देना वेरिएबल, क्योंकि हम लोग जो भी वैल्यू सिलेक्ट करेंगे वो dynamic रहेगी और वो यहाँ पे आप लोगों की डिस्प्ले होती रहनी चाहिए। जैसे ही var मैंने यहाँ पे दे दिया, var यहाँ पे लिख लेते हैं और उसका डेटा टाइप मेंशन कर देते हैं, इंट var यहाँ पे मेंशन कर दिया है। उसके बाद आपने क्या करना है, ये scale को कर देना है pack. So scale dot pack यहाँ पे आप लोगों ने यूज कर लिया। इसके बाद आप क्या करोगे दोस्तों, आप एक लोगे Button. Button का उपयोग क्या है, scale तो आपकी ड्रॉ हो जाएंगी, Button के थ्रू आप लोगों ने क्या करना है, जो भी वैल्यू आप लोग Button प्रेस करने के बाद डिस्प्ले कराना चाहते हो वो वैल्यू आप लोगों को दिख जाएंगी, जो भी वैल्यू आपने scale पे सिलेक्ट की है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ रूट वेरिएबल। उसके बाद मैंने लिखना है टेक्स्ट, जिसमें मैंने कहना है गेट, गेट का G capital, get the score, get the score of the scale, यहाँ पे मैंने दे दिया ये पर्टिकुलर टेक्स्ट। उसके बाद मैं लिख रहा हूँ दोस्तों कमांड, क्योंकि हम लोग ये टेक्स्ट यूजर डिफाइंड फंक्शन के थ्रू दिखाना चाहेंगे। और उसके बाद Button को भी कर देना है पैक। यहाँ पे आ जाएंगे आपकी Button. Button पैक होने के बाद आपने करना है रूट डॉट मेन लूप, जिसके बाद आप क्या करोगे दोस्तों, जिसके बाद आपने करना है ये यूजर डिफाइंड फंक्शन को क्रिएट। नहीं पता तो वीडियो जरूर देख लीजिए दोस्तों, अदरवाइज नहीं समझ में आएगा यूजर डिफाइंड फंक्शन कैसे क्रिएट होता है। यहाँ पे मैंने दे दिया नाम सिलेक्ट, जिसके अंदर मैंने लिखना है सिलेक्शन वेरिएबल। यहाँ पे वेरिएबल आपका आ गया। उसके बाद मैं यहाँ पे वैल्यू डिस्प्ले करना चाहूंगा, जो वैल्यू आपने सिलेक्ट की है। यहाँ पे वैल्यू कोलन मैंने दे दिया। अब आपको पता ही है दोस्तों कि आप लोगों ने दोनों करना है कॉन्कैटिनेट, किसको, ये टेक्स्ट को, और आपने जो value var dot get function के थ्रू यूजर से ली है उसको। तो उसलिए आपको ये भी पता है दोस्तों कि टाइप कास्ट करना जरूरी है। तो यहाँ पे मैं कर रहा हूँ ये इंटीजर डेटा को टाइप कास्ट। और उसके बाद आपने क्या लेना है, उसके बाद आप लोगों ने लेबल तो लिया नहीं, लेबल अगर नहीं लोगे तो डिस्प्ले किस में करोगे, तो जल्दी से यहाँ पे हम लोग ले लेते Button के नीचे लेबल।
यहाँ पे मैं लिखना चाहूँगा एल बी एल लेबल, यहाँ पे ले रहा हूँ लेबल फंक्शन, जिसके अंदर मैंने मेंशन क्या करना है, मेंशन सिर्फ रूट वेरिएबल करना है क्योंकि रूट के अंदर ही मैं डिस्प्ले करना चाहता हूँ, और L B L dot pack कर देना है डिफॉल्ट पोजीशन के साथ। डिफॉल्ट की वैल्यू भी बता देता हूँ जो लोग नए हैं ताकि उनको समझ में आ जाए। ये आ जाएंगी आपकी टॉप बाय डिफॉल्ट। अब यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे L B L dot config function का, यहाँ पे हम लोग इस्तेमाल करेंगे, जिसमें हम लोग यूज़र से जो भी वैल्यू सिलेक्ट होंगी वो यहाँ पे डिस्प्ले कराएंगे। किसके थ्रू, सिलेक्शन वेरिएबल के थ्रू। अब करते हैं दोस्तों कंट्रोल एस, यहाँ पे मैं लिखता हूँ scale और यहाँ पे हम लोग करते हैं प्रोग्राम को एग्जीक्यूट। तो देख लेते हैं दोस्तों, जी हाँ, यहाँ पे आपकी scale आ रही है दोस्तों, और यहाँ पे आपकी बटन भी दिख रही है। जो भी वैल्यू यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ, अगर मान के चलिए 35 वैल्यू मैंने सिलेक्ट कर दी, और जैसे ही यहाँ पे गेट द स्कोर यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ पे आपकी वैल्यू जो भी सिलेक्ट हुई है वो आ रही है। डायनामिकनेस देखिए दोस्तों कितना बढ़िया है। ये है वार का यूसेज, ये है वार का इंपॉर्टेंस। डायनामिकली जो भी रन टाइम पे वैल्यू लोगे वो यहाँ पे साथ ही साथ आपको नजर आएंगी दोस्तों। तो इस प्रकार से आप लोग scale क्रिएट कर सकते हैं। तो आप लोगों के इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं दोस्तों, हमारी ऑफिशियल वेबसाइट आ चुकी है S D P Guruji dot in, आप लोग चेक कर सकते हैं, जहां पे आप लोगों को नोट्स, प्रोग्राम्स, एमसीक्यू क्वेश्चन, साथ ही साथ प्रोजेक्ट के कोड्स और आप लोगों को इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी मिलते रहेंगी, टेक्निकल न्यूज़ भी मिलती रहेंगी। और आप लोग प्ले स्टोर से हमारा एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। तो जल्दी से विजिट करिए और सब्सक्राइब करिए अगर आप लोग नए हैं चैनल के ऊपर, और लाइक करिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आया। थैंक यू सो मच दोस्तों, have a nice day, stay safe, stay at your.